व्हाट्स अप गाइस, तो क्रिप्टो बैन को लेके जो है बहुत सारी डिस्कशंस यहाँ पे चल रही हैं। काफ़ी ज़्यादा हमें फड देखने को मिल रहा है क्रिप्टो बैन। क्या ये एंगेजमेंट फार्मिंग हो रही है Twitter पे और बाकी के प्लेटफॉर्म्स पे, या एक्चुअली बैन की बात की जा रही है? आज के वीडियो में वो देखेंगे, एज वेल एज हम देखेंगे बिटकॉइन के टेक्निकल्स की तरफ भी थोड़ा सा नज़र लगाएंगे। यहाँ पे हम, अ, जो है चलते हैं स्क्रीन की तरफ एंड यहाँ पे आईएमएफ और वो सब चीज़ों की तरफ से या वो सब एंटिटीज़ की तरफ से भी निकल कर काफ़ी सारे अपडेट्स आए हैं। तो पहला तो अगर हम मार्केट का मुआयना करें तो मार्केट में हम लोगों को अभी भी जो बिटकॉइन NFTs हैं उसकी वजह से बिटकॉइन के ऊपर जो बिल्ड कर रहे प्रोजेक्ट्स हैं उनकी तरफ से काफ़ी एक पॉजिटिव, अ, एक, एक रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है, एक काफ़ी अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिल रहा है, स्पेशली लाइक स्टैक्स, जिसको हम एक्चुअली काफ़ी टाइम से ट्रैक कर रहे हैं। मैंने इसके बारे में पहले बात की है in my videos from 2021 as well कि ये लोग क्या कर रहे हैं। अब बिकॉज यहाँ पे बिटकॉइन के ऊपर NFTs और वो सब चीज़ों की बात हो रही है, यहाँ पे it is getting a lot of traction. तो विद दैट हम चलते हैं स्क्रीन की तरफ और स्क्रीन में मैं आपको अलग-अलग चीज़ें यहाँ पे दिखाता हूँ। तो पहली बात हम बात कर लेते हैं यहाँ पे, अ, आईएमएफ को लेके क्या चल रहा है। एंड बाय द वे ये सारे जो अपडेट्स हैं मैं आपके साथ टेलीग्राम पे रेगुलरली शेयर करता रहता हूँ, चाहे वो थोड़े बहुत चार्ट रिलेटेड अपडेट्स हों कि क्या एक्सपेक्टेशन है, चाहे वो मार्केट स्पेसिफिक अपडेट्स हों कुछ, वो मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर करता रहता हूँ। लिंक आपको नीचे मिलेगा टेलीग्राम एज वेल एज Twitter का, तो वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। बीटीसी स्कूल के Twitter पे आपको क्रिप्टो रिलेटेड लर्निंग बहुत सारी मिल जाएगी। तो दैट गाइज आईएमएफ को लेके एक मेरा व्यू पॉइंट ऐसा था यार, आईएमएफ क्या है, आईएमएफ स्टार्टिंग से ऐसा रहा है कि बैन कर दो बस, आईएमएफ का फंडा ही रहा है ban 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 ban. And IMF ने जो है एल साल्वाडोर को भी काफ़ी सारी चीज़ें बोली थी जब उन्होंने बिटकॉइन को लीगल यहाँ पे टेंडर बनाया था। तो बट अब आईएमएफ की तरफ से एक इंटरेस्टिंग रिपोर्ट निकल कर आई है एंड उनका कहना है we prefer to regulate crypto than ban it. तो ये आप पहली बात तो ये हो गई कि आईएमएफ, अब आईएमएफ एफएसबी ये दो तरफ से रिपोर्ट आनी है। G20 की जो, अ, कॉन्फ्रेंस होनी है वो G20 का जो नेशंस को रिपोर्ट आनी थी रिगार्डिंग क्रिप्टो, जो इंडिया के एफएम है उन्होंने भी जो मेंशन किया था कि यार एक रिपोर्ट आनी है। अब वो रिपोर्ट में से एक रिपोर्ट आईएमएफ की है जो आ चुकी है एंड इनका कहना है कि हम जो है यहाँ पे रेगुलेट करना प्रेफर करेंगे रादर देन बैन। ये कि इन्होंने बोला है यहाँ पे आईएमएफ मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टालिना जॉर्जीवा, इनका कहना है कि यहाँ पे रेगुलेशन होना चाहिए बट स्ट्रिक्ट रेगुलेशन होना चाहिए और टाइट रेगुलेशन होना चाहिए, बैन से बेटर है यहाँ पे। So this is number one guys. तो काफ़ी सारे लोग अगर आप टेंशन में हो बैन को लेके, this is one. Second, India के आरबीआई गवर्नर जो हैं उनकी तरफ से यहाँ पे एक स्टेटमेंट हमको एक वीडियो सर्कुलेट होता नजर आ रहा है जहाँ पे उन्होंने बोला है कि कुछ लोगों ने बोला बैन करेंगे, कुछ लोगों ने बोला यहाँ पे उसको रेगुलेट करेंगे एंड दोनों चीज़ों की तरफ देखा जाएगा। तो आपको पता है कि इंडिया में जो आरबीआई गवर्नर है, आरबीआई का स्टांस हमेशा से ऐसा रहा है कि इसको बैन करें, बट स्पेसिफिकली उनका स्टांस ऐसा रहा है कि क्रिप्टो करेंसीज को बैन करें, Blockchain को पुश करें, राइट। सो क्रिप्टो करेंसीज को कैसे, यानी कि क्रिप्टो को लीगल टेंडर या जो छोटी-छोटी ऑल्ट कॉइन्स वगैरह हैं उनको करेंसी की तरह नहीं यूज करने देना चाहिए, ये उनका स्टांस स्टार्टिंग से रहा है। अब उसके लिए वो क्रिप्टो को बैन करने के लिए बोलते आए हैं, यस, उनका स्टांस यही रहा है कि इसको पूरा ही बैन कर दो, बट ये आरबीआई का स्टांस रहा है, G20 नेशंस का नहीं रहा है। G20 में बहुत सारे कंट्रीज हैं इंक्लूडिंग यूएस। यूएस की तरफ से जो हमको यहाँ पे निकल कर आया वो है गैरी गेंसलर। उनका क्लेम क्या आया कि बिटकॉइन को छोड़ के बाकी सब सिक्योरिटी है, उन्होंने ऐसा बोल दिया। एंड गैरी गेंसलर, ध्यान रखें, गैरी गेंसलर जो है वो एमआईटी में Blockchain पढ़ाते थे, तो उनको समझ में आता है। तो ये स्टेटमेंट्स क्यों दिए जा रहे हैं, कैसा दिए जा रहे हैं, आप उसके पीछे का पॉलिटिक्स और उसके पीछे का लोगों को डराने धमका के चीज़ों को कंट्रोल करने का तरीका एंड वो आप उनका व्यू पॉइंट समझें, right. So it is going to be very difficult to ban crypto. And कब बैन होगा, आप पहले हम वो फंडा भी यहाँ पे डिस्कस कर लें, अगर एक मिनट में उस पर लगाऊं तो, तो क्रिप्टो कब बैन हो सकता है दोस्तों? क्रिप्टो सिर्फ तब बैन हो सकता है जब पूरी दुनिया के सारे के सारे कंट्रीज बोलें क्रिप्टो बैन, सारे के सारे कंट्रीज जो है लॉ निकालें क्रिप्टो बैन का, सारे कंट्रीज दुनिया के। एंड आपको लगता है कि दुनिया के सारे कंट्रीज सेम पेज पे आ पाएंगे कभी? आज तक किसी चीज़ के लिए वो इस सेम पेज पे नहीं आ पाए। इनफैक्ट क्लाइमेट चेंज को लेकर, ग्लोबल वार्मिंग को लेकर भी आज भी सारे कंट्रीज और सब लोग सेम पेज पे नहीं हैं, जबकि वो तो एक्चुअल रियलिटी है, यहाँ पे तो खतरा वैसा है नहीं, right. So it is going to be very difficult. Crypto को बैन कर पाना is not, not that straightforward. यहाँ पे अब हालांकि एसईसी की तरफ से ये ज़रूर निकल कर आ सकता है कि वो लॉ सूट फाइल करने स्टार्ट कर दे, जैसे कि एक्सआरपी के अगेंस्ट किया था कि सबको लॉ सूट फाइल, फाइल करो और एक स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन दो उस रेगुलेशन को जो है कंफर्म करने के लिए। तो वो अब वक्त ही बताएगा। बट जहां तक बैन की बात है दोस्तों, थोड़ा सा आप यहाँ पे ध्यान से रहें। यहाँ पे इंडिया क्रिप्टो रेगुलेशन टॉक्स की अगर हम बात करें तो मेजर स्टेक होल्डर्स को लेके यहाँ पे एक और ऐसा ही आर्टिकल है G20 में कि यहाँ पे इंडिया लीड कर रहा है डिस्कशंस। एंड इंडिया का जो स्टांस है वो ऐसा रहा है कि यार Blockchain को कैसे प्रमोट किया जाए, नेगेटिव इफेक्ट्स को कैसे कम किया जाए। यहाँ पे आप मोदी जी का भी रिसेंट एक वीडियो यहाँ पे आया था, जो एड्रेस था उनका, रिमार्क्स थे, उसमें भी उन्होंने यही चीज़ बोली थी। मैंने एक क्विक वीडियो आपके लिए तब भी शेयर किया था कि उनका कहना था कि यहाँ पे हम नेगेटिव चीज़ों को कैसे कंट्रोल करें, किस तरह का रेगुलेशन लाए और पॉजिटिव्स को कैसे आगे लाया जाए, टेक्नोलॉजी को अच्छे तरीके से कैसे यूज़ किया जाए, वो हमें यहाँ पे देखना है। सो वो फ्रेमवर्क यहाँ पे पुश होगा। बैन <laughs> ट्वीट करने के लिए अच्छा है, राइट, ट्वीट करने के लिए अच्छा है। सो यहाँ पे काफ़ी सारे अभी काफ़ी अपडेट्स यहाँ पे हम लोगों को मार्केट में निकल के दिख रहे हैं इस चीज़ को लेके, तो थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखें कि यहाँ पे जो बैन वाला पार्ट है अभी के लिए तो आप उसको फड ही कहलाएं तो बेटर होगा। तो चलिए चलते हैं चार्ट की तरफ। जो है चार्ट में हम बात कर लेते हैं यहाँ पे बिटकॉइन क्या कर रहा है। तो हम लोगों को जो है पिछले कुछ दिनों में बिटकॉइन जो है फोर आवर में 200 SMA के नीचे जाता दिखा, जहां पे बिटकॉइन जो था डेली में 21 EMA के नीचे था दो दिन। तो वहां पे थोड़ा सा यहाँ ये हो गया था कि शॉर्ट टर्म में नेगेटिव ट्रेंड बनने की यहाँ पे चांस बन गया था। बट जैसा कि हमने डिस्कस किया था, एक 22,700 के आसपास ये हमारा जो पर्पल बॉक्स का लाइन है, इसके आसपास का सपोर्ट बनता है। ये पहले पास्ट में भी सपोर्ट रहा है, पास्ट में ये रेजिस्टेंस भी रहा है, तो वहाँ पे बिटकॉइन ने बाउंस लिया। हालांकि हम लोगों को वॉल्यूम बहुत अच्छा देखने को मिला नहीं, आप नोटिस करें यहाँ जिस वॉल्यूम से हम गिरे हैं उस वॉल्यूम से हम ऊपर नहीं आए हैं, तो वॉल्यूम अभी देखने को मिला नहीं है, बट बिटकॉइन ने एक अच्छा पंप यहाँ पे ले लिया और 21 EMA के ऊपर डेली में क्लोज कर लिया, जो कि एक पॉजिटिव सिग्नल है शॉर्ट टर्म स्ट्रेंथ का, यानी कि एक दो तीन दिन के जो टाइम पीरियड्स हैं उसमें एक स्ट्रेंथ का हमको यहाँ पे नोटिफिकेशन यहाँ पे दे दिया है। यहाँ पे आइडियली क्या चाहिए, पूरा जो ट्रेंड रिवर्सल है उसके लिए आइडियली तो दोस्तों वही चाहिए हमको कि हम 25,200 का जो प्राइस पॉइंट है 200 वीकली SMA के ऊपर एक वीकली क्लोज यहाँ पे दें, कम से कम एक डेली क्लोज तो दे ही दे, वीकली तो चलो उसके बाद ही आएगा यहाँ पे। तो that's going to be an important thing to see. Now अगर मैं यहाँ पे वापस आपको यहाँ फोर आवर में आ जाऊँ तो स्पेसिफिकली अब क्या देखना है यहाँ पे, तो अगले डेढ़ से दो दिन में जहां पे आप नोटिस करें 55 EMA से यहाँ पे हमको रिजेक्शन देखने को मिला है। सो, अब बहुत सारे लोग बोलते हैं यार आप इतना सिंपल सा टीए क्यों करते हो, because this simple TA works. जितना मैं उसके अंदर 50 इंडिकेटर मिला दूंगा, जितना उसके अंदर मैं उसको कॉम्प्लेक्स करता जाऊंगा, उतना डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटीज मेरी जो है यहाँ पे वीक होती जाएंगी, बिकॉज मुझे मिक्स सिग्नल मिलने लगेंगे। तो तीन चार ऐसे इंडिकेटर्स जो कंसिस्टेंटली हिस्टोरिकली बेटर करते आए हैं, as well as pair that up with market sentiment and news, ये एक ठीक ठाक चीज़ हो जाती है जिस पे हम काम कर सकते हैं। सो 55 EMA से 4 आवर में हम लोगों को यहाँ पे रिजेक्शन देखने को मिला, जिसके बाद हम 21 EMA के भी नीचे आ गए हैं यहाँ पे। तो इमीडिएट रेजिस्टेंस पॉइंट जो बनता है वो यहाँ पे कुछ 23,400, अभी जिस रेजिस्टेंस को बिटकॉइन तोड़ने की कोशिश कर रहा है वही रेंज बनती है। बट आइडियली यहाँ पे हमारे पास जो है 23,700 का जो रेंज है, 23,600 से 700 का जो रेंज है, that is an important resistance. जिस सपोर्ट को बिटकॉइन अभी यहाँ पे क्लेम करना चाहिए, अगर नीचे जाता है तो जिस सपोर्ट के ऊपर ठहरना चाहिए वो है 23,200 के आसपास। तो 23,200 से लेकर 23,600-700 की जो रेंज है इसके अंदर यहाँ पे बिटकॉइन मूव करने का चांस है आने वाले एक दो दिन में, एंड हमको यही देखना पड़ेगा। अनलेस हम लोगों को मार्केट में कोई नेगेटिव न्यूज़ देखने को मिलती है तो यहाँ पे हम यहाँ पे चीज़ें नेगेटिव देख सकते हैं। एंड इस वीक में और भी अनाउंसमेंट्स हैं, बहुत सारी आने वाला डेटा है जिसके जिसको मैं थ्रू द वीक आपके साथ शेयर कर दूंगा। Now that I am back on my setup, तो आप कंसिस्टेंटली जो है वीडियोस भी यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फॉर अ फैमिली इमरजेंसी में पिछले दो हफ्ते में प्रॉपर वीडियोस जो है किसी भी चैनल पे कहीं पे भी बना नहीं पाया, ना ही अपडेट कर पाया हूँ। बट विद दैट अब हम वो वापस अपने ट्रैक पे आएंगे एंड बात करेंगे क्रिप्टो की डेली सिनेरियो में। तो आई होप गाइज आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो। आपको अगर अच्छा लगा है तो लाइक बटन आप ज़रूर दबाएं, टेलीग्राम Twitter पे फॉलो करना मत भूलें, आपको डेली रेगुलर अपडेट्स वहाँ पे दोनों चैनल्स पे यहाँ पे मिलते रहते हैं, apart from YouTube videos as well. मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।